हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो पिछले वीडियो में हमने आप सभी को दो घनों के अंतर के रूप वाले व्यंजकों का गुणनखंड ज्ञात करना सिखाया था। इस वीडियो में कुछ और ऐसे सवालों को ही हल करना सिखाएँगे। यहाँ पर देखिए हमारा पहला सवाल है, x power seven y minus eight x y power seven. ये हमारा दो घनों के अंतर के रूप वाला व्यंजक है, इसका गुणनखंड कैसे करेंगे, आइए इसको देखते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले इसको दो घनों का अंतर के रूप में कामा लेकर के करेंगे। तो यहाँ पर x पावर सेवन है और यहाँ y है। अगर हम दोनों में से x y कामन ले लेते हैं, यहाँ x y पहले कामन ले लेंगे तो यहाँ पर y से y कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर बचेगा x पावर सिक्स माइनस यहाँ पर बचेगा एट वाई पावर सिक्स। अब यहाँ पर ये हमारा दो घनों के अंतर के रूप का हो गया। अब आइए देखिए इसको कैसे हम इसका गुणनखंड करते हैं। तो यहाँ पर ये हमारा हो गया x का पावर एक्स वाई। अब यहाँ पर x पावर सिक्स को हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर का होल क्यूब, यहाँ पर ये तीन दूनी छः हो जाएगा, माइनस आठ का घनमूल हम दो लेते हैं और y का y square two y square इसका पावर थ्री कर देंगे। अब यहाँ हम ये ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। अब यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर a cube minus b cube वाली के रूप का व्यंजक आ गया है। अब यहाँ इसको एक्स वाई लिखेंगे। अब इधर हम लिखेंगे a cube minus b cube होता है a minus b, a means x square, यहाँ पर ये होगा x square minus twelve y square, a minus b हो गया इंटू ए स्क्वायर, ये एक्स का स्क्वायर होगा एक्स का पावर फोर हो जाएगा, फिर प्लस दोनों का गुणनफल यानी बारह x square y square plus बारह एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर फिर प्लस इसका क्यूब, बारह का स्क्वायर करेंगे एक सौ चौवालीस वाई का पावर फोर हो जाएगा, यानी इसका हो जाएगा एक सौ चौवालीस वाई का पावर फोर। तो इस तरीके से ये हमारा जो दिया गया व्यंजक है इसका एक गुणनखंड हो गया एक्स वाई, दूसरा हो गया एक्स स्क्वायर माइनस बारह वाई स्क्वायर और इसका तीसरा गुणनखंड हो गया एक्स पावर फोर प्लस बारह x square y square plus एक सौ चौवालीस वाई का पावर फोर। तो इस तरीके से इसका गुणनखंड हो जाएगा। आशा करता हूं कि ये सवाल आपकी समझ में आ गया होगा। अब आइए दूसरा सवाल देखते हैं। हमारा दूसरा सवाल है x power nine minus y power nine. अब यहाँ पर हम एक्स पावर नाइन को हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर का होल क्यूब, एक्स क्यूब का, एक्स क्यूब का होल क्यूब लिख देंगे।
फिर माइनस वाई क्यूब का होल क्यूब कर देंगे। अब ये हमारा A cube minus B cube के रूप में आ गया तो अब ये हमारा हो जाएगा ए माइनस बी यानी x cube minus y cube into अब ये हो जाएगा दूसरा एक्स स्क्वायर यानी इसका स्क्वायर हो जाएगा x power six plus A B plus x square y, x cube y cube और प्लस इसका वाई पावर सिक्स हो गया। अब फिर हम इसका गुणनखंड कर लेंगे, ये जो हमारा दिया गया है, अब ये हो जाएगा x minus y into x square plus x y plus y square और फिर इधर इसको हम लिख लेंगे, अभी ऊपर वाले को लिख लेंगे x power six plus x cube y cube plus y power six. तो इस तरीके से ये हमारा गुणनखंड इसका प्राप्त हो जाता है। एक गुणनखंड x माइनस वाई, दूसरा x square plus x y plus y square और तीसरा इसका गुणनखंड होगा x power six plus x cube y cube plus y power six. आशा करता हूँ कि ये दोनों सवाल आपकी समझ में आ गए होंगे। आइए एक आध सवाल और देखते हैं ताकि स्पष्ट हो जाए। ये रहा हमारा अगला सवाल, तीन सौ तैंतालीस एक्स क्यूब माइनस चौदह एक्स प्लस सिक्स वाई माइनस सत्ताईस वाई स्क्वायर। अब इसको इस, इसको एक साथ कर लेते हैं, ये हमारा हो जाएगा तीन सौ तैंतालीस एक्स क्यूब माइनस सत्ताईस वाई क्यूब। अब इधर माइनस यहाँ पर ले लेंगे, इन दोनों में चौदह एक्स यहाँ लिख लेते हैं, चौदह एक्स प्लस सिक्स वाई। अब इसको हम लिख लेंगे, ये तीन सौ तैंतालीस है, सेवन एक्स इसका घनमूल होगा सेवन और ये इस एक्स क्यूब का एक्स होगा, इसका क्यूब कर देंगे, माइनस सत्ताईस का तीन वाई का होल क्यूब कर देंगे। अब इधर इन दोनों में अगर हम माइनस दो कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ ये हमारा हो जाएगा seven x minus three y. अब ये हमारा A cube minus B cube के रूप में आ गया है, इसको हम करेंगे A minus B into A square plus B square plus A B हो जाएगा, यानी seven x minus three y into इसका स्क्वायर उनचास एक्स स्क्वायर प्लस दोनों का गुणनफल प्लस इक्कीस एक्स वाई, फिर इसका स्क्वायर करेंगे प्लस नाइन वाई स्क्वायर, और इधर माइनस यहाँ पर लास्ट में हमारा बचा है ये माइनस दो seven x minus three y.
अब देखिए यहाँ पर इस, इसमें और इसमें इतना कॉमन है, इसको कॉमन ले लेंगे हम, तो seven x minus three y common ले लेते हैं। अब यहाँ पर ये हमारा बचेगा उनचास एक्स स्क्वायर प्लस इक्कीस x y plus nine y square, अब यहाँ पर माइनस दो बच जाएगा हमारा। तो इस तरीके से ये दोनों हमारे गुणनखंड इसके आ गए, एक seven x minus three y और दूसरा इसका गुणनखंड होगा उनचास एक्स स्क्वायर प्लस इक्कीस x y plus nine y square minus two. तो इस तरीके से हमने आप सभी को त्रिपद ये दो घनों के अंतर के व्यंजकों का गुणनखंड ज्ञात करना सिखाया। आशा करता हूँ कि समझ में आया होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल पर नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।